Hey friends, welcome once again to Ganesha Creations. If you are new to the channel, please press the subscribe button as well as hit the bell icon. तो आज हम बनाएंगे टेस्टी बिना लहसुन और प्याज से बनने वाले Aloo matarkisabzi, जो खाने में बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है और सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आती है। यकीन मानिए, जब आप इस सब्ज़ी को बनाएंगे तो सभी अपनी उंगलियां चाटते रह जाएंगे। तो टेस्टी Aloo matarkisabzi बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं 500 ग्राम आलू, जिन्हें मैंने काट लिया है। साथ में मैंने यहाँ पर लिए हैं 300 ग्राम मटर, दो बड़े मैश्ड टमाटर, एक कटोरी fresh cream, उसके अलावा ग्रेटेड अदरक, कटा हुआ धनिया, जीरा, dhaniya powder, Lal mirch powder, Kashmiri लाल मिर्च, टर्मरिक यानी Haldi powder, साथ में Rai powder. इसके अलावा मैंने यहाँ पर लिया है सब्ज़ी बनाने के लिए सरसों का तेल और स्वाद अनुसार नमक लेना है। सबसे पहले हम बॉईल कर लेंगे अपने मटर को। अगर आपने फ्रोज़न मटर लिए हैं तो बॉईल करने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन मैंने यहाँ पर फ्रेश मटर लिए हैं इसलिए इन्हें बॉईल करना ज़रूरी है। तो मैं चार मिनट तक इन्हें बॉईल कर लूँगी। जब तक ये अच्छी तरह से सॉफ्ट नहीं हो जाते, तीन से चार मिनट लेंगे ये अच्छी तरह से सॉफ्ट होने में, तब तक हम इन्हें बॉईल कर लेंगे। और जब तक हमारी ये प्रोसेस होती तब तक हम दूसरी ओर कढ़ाई चढ़ा देंगे जिसमें हम अपना मसाला तैयार करेंगे। अब मैं इसमें ऐड, कढ़ाई में ऐड करूँगी दो करछी ऑयल। और जब तक ऑयल को अच्छी तरह से गर्म करना है, इससे धुआं निकलना चाहिए, तब तक हमें इसे अच्छी तरह से गर्म कर लेना है। अब आप देख सकते हैं हमारे ऑयल से धुआं निकल रहा है। अब ये बिल्कुल रेडी है मसाला बनाने के लिए। अब हम इसमें सबसे पहले ऐड करेंगे एक टीस्पून राई का पाउडर। राई का पाउडर डालने के बाद मैं इसमें डालूंगी एक टीस्पून जीरा। जीरा डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे ग्रेटेड अदरक। अदरक को मैंने पहले से ही ग्रेट किया हुआ था। अब मैं इसमें ऐड करूंगी एक टीस्पून dhaniya powder. Dhaniya powder डालने के बाद मैं इसमें ऐड करूंगी एक टीस्पून Lal mirch powder. उसके बाद एक टीस्पून Kashmiri Lal mirch powder. Kashmiri लाल मिर्च डालने डालने से सब्जी का जो कलर होता है वो बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। फिर मैं इसमें लास्ट में ऐड कर दूंगी एक टीस्पून Haldi powder. अब हम इसमें ऐड कर देंगे हमारे मैश्ड टमाटर।
और अच्छी तरह से हम इस मसाले को दो से तीन मिनट तक पका लेंगे। हमें इस मसाले को तब तक पका लेना है जब तक हमें ऊपर तेल दिखना ना, दिखने ना लग जाए। ये देखिए हमारा मसाला अब अच्छी तरह से पक चुका है। इसमें हमें तेल दिख रहा है ऊपर से। आ, अब हम देख लेते हैं हमारे जो मटर हैं वो अच्छी तरह से बॉईल हुए या नहीं। तो ये देखिए हमारे मटर भी अच्छे से बॉईल हो चुके हैं। एक बारी हम चेक कर लेंगे। मटर भी अच्छी तरह से बॉईल हो चुके हैं और हमारे जो हमारा जो मसाला है वो भी अच्छी तरह से तैयार है। अब हम मसाले में अपने आलू डाल देंगे जो हमने पहले से काट कर तैयार रखे थे। अब हमें तीन से चार मिनट तक इन आलूओं को मसाले के साथ ढककर पका लेना है। बीच-बीच में हम एक दो बार चेक कर लेंगे। एक बार कड़छी से चलाने के बाद मैं अपने आलूओं को ढककर पका लूँगी। बीच में एक बार मैं चेक कर लूँगी ताकि आलू और मसाला चिपके ना कढ़ाई से। ये देखिए हमारे आलू तैयार हैं। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी एक गिलास पानी और अच्छी तरह से मैं एक बारी कड़छी से हिला लूँगी अपने आलूओं को। अब हमारे आलू बिल्कुल अच्छे से तैयार हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे अपने मटर। मटर को मैं पानी के साथ ही ऐड कर दूंगी। जिन मटर, जिस जिस पानी में मैंने उन्हें बॉईल किया था वो पानी मैंने साथ में ही ऐड किया है। आप अपने हिसाब से ग्रेवी को रख सकते हैं। ज़्यादा थिक रखना चाहें तो थिक भी रख सकते हैं और पतली भी रख सकते हैं। अब हमारे आलू मटर बिल्कुल तैयार हैं। दो तीन से चार मिनट तक मैंने पका लिया है ग्रेवी के साथ आलू मटर को। अब मैं इसमें ऐड करूंगी स्वाद अनुसार नमक और लास्ट में आलू मटर को सर्व करने से पहले हम उसमें ऐड कर देंगे क्रीम। और क्रीम डालते ही हमें चलाकर उन्हें पका लेना है क्रीम के साथ ताकि जो क्रीम है वो फटे ना गैस पर। और अच्छी तरह से हम इसे मिक्स कर लेंगे और इसमें ऐड कर लेंगे दो चम्मच Garam masala.
और अब हमारे आलू मटर की सब्ज़ी बिल्कुल अच्छे से तैयार है और हम इसे करेंगे सर्व। लेकिन सर्व करने से पहले हम इसे गार्निश कर लेंगे हरे धनिए से। तो ये देखिए, लग रही है ना हमारी आलू मटर की सब्ज़ी एकदम RestaurantStyle. तो आप इस रेसिपी को ज़रूर अपने घर पे ट्राई करें और अपना एक्सपीरियंस आप हमारे साथ हमारे फेसबुक पेज Ganesha creations पर शेयर करें। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। यकीन मानिए, आपने बहुत किस्म के आलू मटर खाए होंगे, मगर बिना लहसुन और प्याज के ऐसे आलू मटर आप पहली बार बनाएंगे। तो इस रेसिपी को ज़रूर ज़रूर ट्राई करें। Have a good day, bye.